हेलो एवरीबॉडी, आज जो टॉपिक हम कवर करने जा रहे हैं वो है affidavit for change of signature. यहाँ पर सबसे पहले उस व्यक्ति का नाम मेंशन किया जाता है जिसे अपने Signature को चेंज करना है। फिर उनके पिता के नाम को मेंशन किया जाता है और उनकी एज को मेंशन किया जाता है। फिर यहाँ पर एड्रेस को मेंशन किया जाता है। फिर यहाँ पर डिक्लेरेशन दिया जाता है जहाँ पर बताया जाता है कि आप अपना Signature change करने जा रहे हैं। फिर यहाँ पर आपको बताना होता है कि जो एड्रेस आपने ऊपर मेंशन किया है आप उस एड्रेस पे रिसाइड कर रहे हैं और कितने सालों से आप उसी एड्रेस पे रिसाइड कर रहे हैं, ये आपको बताना होता है। फिर यहाँ पर आपके द्वारा स्पेसिमेन दिया जाता है कि आपका पुराना Signature कैसा था और आपका नया Signature कैसा है। तो यहाँ पर आपको आपके दोनों सिग्नेचर्स को करना होगा और यहाँ पर उन्हें टाइटल देना होगा कि कौन सा Signature पुराना वाला है और आपका नया Signature क्या है। फिर यहाँ पर आपको बताना होगा कि आप ये signature change केयरफुली कर रहे हैं और अपने होशो आवास में कर रहे हैं। फिर यहाँ पर डेट को मेंशन किया जाता है, Signature किए जाते हैं एप्लीकेंट के द्वारा। फिर यहाँ पर एडवोकेट के द्वारा Signature किया जाता है।